हाँ तो भाई क्या हाल है आप सभी के? अच्छे हैं? चलिए, तो जैसा कि हम आपको बता दें, कल की वीडियो में हमने जो बात की थी वो निषेचन वाली घटना की बात की थी, ठीक है। तो निषेचन वाली घटना में कल हमने एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन देखा जिसको हम बाह्य निषेचन और आंतरिक निषेचन बोल के चलते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बताया भी था कि आपको इसमें जो अंतर वाला क्वेश्चन है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो कल जो एक घटना चल रही थी लैंगिक जनन की सबसे लास्ट घटना, जिसका नाम है निषेचन पश्च घटना, अर्थात जब जीवों में निषेचन की प्रक्रिया हो जाती है तो उसके बाद कौन-कौन सी घटनाएं घटित होती हैं उन्हें हम निषेचन पश्च घटना बोल के चलते हैं। तो निषेचन पश्च घटना में सबसे पहले हमने कल युग्मनज के बारे में बात की थी, युग्मनज के बारे में, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि what is zygote, युग्मनज क्या है। तो एक बहुत सिंपल सी डेफिनेशन थी कि नर और मादा युग्मक, मेल और फीमेल जो गैमेट होते हैं वो आपस में फ्यूज होकर एक डिप्लॉयड सेल बनाते हैं और उस डिप्लॉयड सेल का नाम ही जाइगोट होता है। क्लियर? एक नोट में मैंने आपको पॉइंट बताया था कि जो जाइगोट होता है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को जोड़ने का कार्य करता है, या आप यूं कह सकते हैं कि दो पीढ़ियों के बीच की योजक कड़ी जो होती है वो जाइगोट होती है, ठीक है। तो इतना आपको कल वहां पे हमने पढ़ाया था। और एक बहुत सेकंड और लास्ट जो घटना थी निषेचन पश्च में, और उसका नाम था भ्रूणोदभव। भ्रूणोदभव, जिसको हम embryogenesis के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? Embryogenesis. ये मैंने आपको कल नाम बताया था, ठीक है। तो एक बहुत सिंपल सी डेफिनेशन होती है embryogenesis की। क्या होती है भाई? जो युग्मनज होता है, युग्मनज से यदि कोई एम्ब्रियो बन जाए, भ्रूण बन जाए, तो हम इस घटना को ही किस नाम से जानते हैं भाई? भ्रूणोदभव के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? भ्रूणोदभव, ठीक है। ध्यान से सुनना मेरी बात को। जो युग्मनज होता है, यदि युग्मनज से भ्रूण बन जाए तो उस घटना को ही हम क्या बोलते हैं? Embryogenesis या भ्रूणोद्भव बोल के चलते हैं, ठीक है। तो यहां तक बात क्लियर हुई आपकी। ये डेफिनेशन युग्मनज वाली, ठीक है, भ्रूणोद्भव वाली दो डेफिनेशन आपकी कंप्लीट है। आगे चले, सुनिए, ध्यान सुनिए। अब जो भ्रूणोद्भव घटना है उसमें आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद करना है जो मैं अभी आपके सामने लेके आ रहा हूं उस पर, ठीक है। ध्यान सुनिए, क्या मैंने बताया, पॉइंट सुनना।
संतति उत्पन्न करने के आधार पर, संतति उत्पन्न करने के आधार पर जो जीव होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं भाई? दो प्रकार के। किस आधार पर? संतति उत्पन्न करने के आधार पर। तो आप उनको क्या बोल सकते हैं? बहुत ही सिंपल, ध्यान समझना, हम उनको बोल सकते हैं एक तो अंड प्रजनक, एक तो हम इनको अंड प्रजनक कह सकते हैं और एक हम इनको बोल सकते हैं सजीव प्रजनक। क्या बोल सकते हैं भाई? सजीव प्रजनक। ठीक है, ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट बताया तो इसको आपको ध्यान दे के चलना है। ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो जीव होते हैं वो संतान उत्पन्न करते हैं भाई, क्योंकि हमारा टॉपिक भ्रूणोदभव चल रहा है जिसमें एक भ्रूण बनेगा और भ्रूण ही एक संतान होती है। ठीक है, तो यहां से इस टॉपिक से एक क्वेश्चन बनता है कि संतति उत्पन्न करने के आधार पर जो organism होते हैं, जो जीव होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं। अच्छा, ये प्लांटों के लिए नहीं है, ये केवल एनिमल्स के लिए है। ये जो घटनाएं चल रही है वो केवल किस पे लागू होती हैं? एनिमल्स पे, जंतु पे लागू होती हैं केवल। तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो अंड प्रजनक और एक सजीव प्रजनक। ठीक है, दोनों की हम क्रम से यहाँ पर बात करके चलेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि भाई अंड प्रजनक क्या होता है, अंड प्रजनक क्या होता है। तो देखिए अंड प्रजनक, हम अंड प्रजनक की बात कर रहे हैं तो अंड प्रजनक जो होता है उसे हम ओविपेरस के नाम से जानते हैं। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? ओविपेरस बोलते हैं। तो क्या है भाई अंड प्रजनक? अब एक सिंपल सी मैं आपको बात बता दूं, एक तुलनात्मक डेफिनेशन जिससे आपको थोड़ा सा इसके बारे में अंदाज लग जाएगा। सिंपली डेफिनेशन आप ऐसे समझो, ऐसे जंतु जो अंडे देते हैं उन्हें तो आप बोलते हैं अंड प्रजनक या ओविपेरस, और जो जंतु सीधे बच्चों को जन्म देते हैं, सीधे बच्चों को जन्म देते हैं, आप उन्हें सजीव प्रजनक या जरायुज भी बोलते हैं। आगे बात समझ में? तो ये हालांकि मैं आपको इलेवेंथ क्लास में भी इन टॉपिकों को डिस्कस कर चुका हूं। ठीक है, जब मैंने आपको तीन एग्जाम्पल्स बताए थे, है ना, एक जैसे अंड जरायुज एक शब्द आया था, यदि आपको याद हो, मछलियों वाले वर्ग में कि अंड जरायुज होती हैं, जैसे हमारी शार्क शार्क वगैरह ना, ऐसे ही आपको याद है अंड जरायुज एक शब्द आया था, तब मैंने आपको ये तीनों घटना बताई थी। ठीक है, हाँ चलिए मैं दोबारा यहाँ बता रहा हूँ, ध्यान सुनिए। तो पहला जो जीव है वो तो अंड प्रजनक है, आप उसको ओविपेरस बोल के चलते हैं। क्या होता है भाई अंड प्रजनक? ये जो जंतु होते हैं वो निषेचित अंडे देते हैं। मैं अपने नोट्स के अकॉर्डिंग चल रहा हूं। ऐसे जंतु जो निषेचित अंडे देते हैं, तथा, यहां तक दिख रहा है क्या आपको? हाँ दिख रहा है। ऐसे जंतु जो निषेचित अंडे देते हैं तथा भ्रूण का विकास, भ्रूण का विकास मादा शरीर से बाहर होता है। भ्रूण का विकास मादा शरीर से बाहर होता है तो आप उसे ओविपेरस या अंड प्रजनक बोलते हैं। इसके एग्जाम्पल्स की मैं बात करूं तो आप भली भांति इसके एग्जाम्पल्स को जानते हैं, जैसे पक्षी और सरीसृप। ठीक है, वहीं मैं दूसरी तरफ बात करके चलूं सजीव प्रजनक की। किसकी बात करके चलूं? सजीव प्रजनक की। तो क्या सजीव प्रजनक को हम विविपेरस बोल के चलते हैं? क्या बोलते हैं भाई सजीव प्रजनक को? क्या बोलते हैं सजीव प्रजनक को? विविपेरस बोल के चलते हैं। क्या बोल के चलते हैं? विविपोरस पेरस बोल के चलते हैं। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है। क्या है? जो विकसित शिशु को जन्म देते हैं। किसको भाई? विकसित शिशु को जन्म देते हैं। और इनमें जो भ्रूण का विकास है, भ्रूण का जो विकास होता है वो कहाँ होता है भाई? आप तो समझ गए होंगे अब, मादा शरीर के अंदर होता है। कहाँ होता है? मादा शरीर के अंदर होता है। तो आप उसको क्या बोलते हैं? आप उसको सजीव प्रजनक या विविपोरस पेरस जंतु बोल के चलते हैं। तो क्या दिक्कत है आप इसमें बताइए मुझे। आप कितने एग्जाम्पल्स जान के जानते हैं इनके? बहुत सारे एग्जाम्पल्स जानते हैं आप। हाँ, मैं स्तनधारी कह सकता हूँ, स्तनधारी ज़्यादा उचित रहेगा यहाँ पर, है ना, जो पूरा स्तनधारी वर्ग है। लेकिन वहाँ भी तो अपवाद है। याद कीजिए आपको जब मैंने मैमेलिया वर्ग बताया था तो मैंने कहा था कि जो कुछ अंडज भी होते हैं। देखो स्तन, सभी स्तनधारी, सभी स्तनधारी सजीव प्रजनक नहीं होते। इसमें जो एक्सेप्शंस है, जो अपवाद है, वो क्या है? इकिडना, डकबिल्ड प्लेटिपस। ये ऐसे एनिमल है जो है तो मैमेलिया, लेकिन ये अंडे देते हैं ना। और आपको याद हो तो मैंने वहां बताया भी था कि रेप्टेलिया और मैमेलिया वर्ग की जो योजक कड़ी है वो यही दो जीव थे, पता है ना आपको? हाँ। और विकसित शिशु की बात चले तो विकसित शिशु में भी एक्सेप्शंस होता है स्तनधारी में। कंगारू, मैक्रोपस जिसको बोलते हैं, याद है कंगारू वाला? कंगारू अल्प विकसित शिशु जन्म देता है। देखो स्तनधारी जो हैं वो विकसित शिशु जन्म देते हैं, है ना, और शिशु को जन्म देते हैं। लेकिन यहाँ आपको दो एक्सेप्शंस याद करने केवल फॉर एग्जाम, है ना, बोर्ड एग्जाम नहीं पूछा जाता, कंपटीशन एग्जाम में नीट में आता है। ध्यान सुनिए, डकबिल्ड प्लेटिपस और इकिडना दो ऐसे स्तनधारी हैं जो स्तनधारी रहते हुए भी क्या देते हैं? अंडे, ठीक है। और कंगारू एक ऐसा कंगारू एक ऐसा स्तनधारी है जो अल्प विकसित शिशु को जन्म देता है। कैसे शिशु को? अल्प विकसित। आपको याद हो तो वहां हमने मेटाथीरिया यूथीरिया की बात की थी, ठीक है। ऐसे कोई बात नहीं, आप फिलहाल इन पे आइए, ध्यान सुनिए। संतति उत्पन्न करने के आधार पर जीव कितने प्रकार के? दो प्रकार के। कौन कौन से? एक अंड प्रजनक और एक सजीव प्रजनक। मुझे नहीं लगता इनमें आपको कोई दिक्कत होगी, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, ऐसे जीव जो निषेचित अंडे देते हैं, बताइए देते हैं नहीं देते? निश भाई इनमें निषेचन तो आंतरिक हो रहा है, ध्यान सुनना मेरी बात को, निषेचन तो आंतरिक है, नर युग्मक को मादा युग्मक के अंदर छोड़ा जा रहा है, बाह्य निषेचन नहीं है ये, दोनों में ही आंतरिक निषेचन होता है। लेकिन सुनिए, अब जैसे एक पक्षी की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पक्षी क्या है भाई? पक्षी के अंदर जो नर युग्मक है वो रिलीज किए जाएंगे, छोड़े जाएंगे, निषेचन तो हो गया आंतरिक। अब मादा का जो अंड होगा उससे जो नर युग्मक होगा वो फ्यूज होगा, एक जाइगोट बनेगा, युग्मनज बनेगा। तो युग्मक का संलयन तो मादा शरीर के अंदर हो रहा है, जिसको आप आंतरिक निषेचन बोलते हैं। तो अंड तो बनेगा कहाँ? मादा शरीर के अंदर। तो आप उसको निषेचित अंडा ही तो बोलेंगे, क्योंकि उसमें निषेचन हो गया, जाइगोट बन चुका है। लेकिन भ्रूण का जो विकास है वो तब होता है जब माँ उसके ऊपर बैठती है, हैचिंग जिसको बोलते हैं। हैचिंग करना जानते हैं, जब कोई भी पक्षी या कोई जंतु जो अंडे देता है, जब उसको बैठता है ना उसके ऊपर, जिसको सेहना बोलते हैं, सेहना है ना, हैचिंग बोलते हैं इंग्लिश में सेहना, तो तब उस भ्रूण का विकास होता है। तो एक सिंपल डेफिनेशन है, देखिए, ऐसे जंतु जो निषेचित अंडे देते हैं तथा भ्रूण का विकास कहाँ हो, मादा शरीर से बाहर हो, तो आप उनको अंड प्रजनक या ओविपेरस बोलते हैं। एग्जाम्पल्स तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है। सजीव प्रजनक के जो विकसित शिशु को जन्म दें और उनमें भ्रूण का विकास कहाँ हो, मादा शरीर के अंदर ही हो, तो आप उसको क्या बोलते हैं, सजीव प्रजनक बोलते हैं। तो इन दो डेफिनेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई, ठीक है। ये तो बात रही डेफिनेशन की कि भाई अंड प्रजनक और सजीव प्रजनक। अब मैं आपको एक बात और बता दूं, एक अंड जरायुज जंतु और होते हैं भाई, क्या होते हैं, अंड जरायुज। इसको और समझ लीजिए, हालांकि आपके सिलेबस का नहीं है, फिर भी आप इसको फॉर नॉलेज समझ लीजिए भाई, है ना। क्या है अंड जरायुज, देखिए अंड जरायुज में क्या होता है, अंड जरायुज में कि जो जैसे एक मैं शार्क मछली की बात करूं, शार्क की, है ना। अब जैसा कि नाम से लग रहा है अंड जरायुज, मतलब ये ऐसा होगा जिसमें दोनों प्रकार के लक्षण होंगे, ठीक है। अंडज भी होगा और जरायुज भी होगा। जरायुज हम सजीव प्रजनक को ही बोलते हैं, ठीक है। तो अंड जरायुज जिसको ओवे विविपेरस के नाम से जानते हैं इंग्लिश में, क्या होते हैं, जैसे शार्क मछली है तो वो क्या है, अंडे देती है ना, लेकिन जो अंडे होते हैं ना वो शरीर के अंदर ही रहते हैं। बनाती तो वो अंडे हैं जैसे कैल्शियम युक्त अंडे ही होते हैं जैसे औरों के होते हैं, लेकिन वो उन अंडों को शरीर से बाहर नहीं निकालती, ठीक है। और उनको क्या है, हैचिंग करती रहती है बॉडी के अंदर ही, उनको पकाती रहती है। और जब वो बॉडी के अंदर पक जाते हैं ना तो उनसे समय आने पर उनसे छोटे छोटे बच्चे निकल आते हैं, ठीक है। है तो वो अंडज, लेकिन वो डायरेक्ट बच्चों को जन्म देती है, तो हम उसे अंड जरायुज के नाम से जानते हैं, ठीक है। ऐसे तो मोस्टली तो आपको अंडज, अंड प्रजनक और सजीव प्रजनक याद करके चलना, ठीक है। अब मैं आपके सामने एक VVM very very most important एक नोट लिख रहा हूं भैया। ये जो नोट है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, ठीक है। क्या है भाई ये नोट का मतलब समझिए, क्या है नोट, ध्यान सुनिए। भ्रूणीय देखभाल व पैतृक संरक्षण के कारण के कारण सजीव प्रजनक शिशुओं की उत्तरजीविता के सुअवसर अंड प्रजनक शिशुओं की तुलना में, चौक ले लूं यार, मेरा तो हाथ ही हैरान हो गया है ना, छोटा चौक था। हाँ, अंड प्रजनक शिशुओं की तुलना में अधिक होते हैं। ये जो मैंने आपके सामने एक लाइन लिखी है ना, ये लाइन बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बता दिया, मैं इस चैप्टर से आपको मात्र पांच और छह क्वेश्चन बताऊंगा, अगर उन क्वेश्चनों में से क्वेश्चन नहीं आए ना, फिर आप मेरे से बात करना, ठीक है। बिल्कुल सॉलिड सौ परसेंट इस पूरे चैप्टर में से मैं आपको मात्र पाँच छह क्वेश्चन बताऊंगा और उन उन क्वेश्चनों में से ही हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, बिल्कुल गारंटेड, ठीक है। हाँ, क्योंकि ये चैप्टर में से जो क्वेश्चन है ना, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन बनता है, कभी भी यहां से डीपली क्वेश्चन नहीं बनता। समझ में आ रही मेरी बात? बिल्कुल भी कभी भी नहीं बन सकता। जितने भी आज तक NCERT के एग्जाम हुए हैं, कभी भी उनमें कोई ऐसा कठिन क्वेश्चन ही नहीं बना। सारे यही क्वेश्चन घूम फिर के आते रहते हैं जो उनको मैं मोस्ट बताता हूं, बिल्कुल, ठीक है भाई। चलिए, तो मैंने ये बीबीएम बताया है, तो आपको ये क्वेश्चन की दृष्टि से याद करना है, ठीक है। अब सुन लो क्वेश्चन कैसे आता है। क्वेश्चन ऐसे आता है कि अंड प्रजनकों की तुलना में सजीव प्रजनक शिशुओं के जीने के अवसर अधिक होते हैं, कारण सहित बताइए, ठीक है। अब इस क्वेश्चन की थ्योरी वो कैसे भी, मतलब लाइन कैसे भी चेंज कर सकता है, जीवन अधिक मतलब जीवित रहने के अवसर या उत्तरजीविता अधिक रहती है, ऐसे आप वो कुछ भी लिख सकता है, तो आप समझ जाएंगे क्वेश्चन को ना। क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन ऐसे आता है कि अंड प्रजनकों की तुलना में सजीव प्रजनक शिशुओं के उत्तरजीविता के अवसर अधिक होते हैं, क्यों, कारण दीजिए। मेरी बात समझ रहे हैं? देसी भाषा में आपको बता दूं, अब वो आपसे ये पूछना चाह रहा है कि भाई जो शिशु अंड प्रजनक जंतुओं से जन्म लेते हैं उनके जीवित रहने के chance in comparison to viviparous जंतु या शिशु, मतलब सजीव प्रजनक शिशुओं की तुलना में कैसे होते हैं, कम होते हैं। या तो आप उसको ऐसे बोल दो या आप उसको ऐसे बोल दो कि जो सजीव प्रजनक जंतुओं के शिशु होते हैं उनके जीने के अवसर या उनके जीवित रहने की संभावनाएं अंड प्रजनक की तुलना में अधिक होती है। तो क्वेश्चन आप समझ गए। अब कारण सुन लीजिए। जो सजीव प्रजनक होते हैं, अब आपको पता है कि भाई यदि कोई कोई जंतु एक डायरेक्ट बच्चे को जन्म दे और एक जंतु ऐसा है जो अंडे दे रहा है और फिर उसकी सुरक्षा कर रहा है, तो भाई अंडों को तो सदा खतरा बना रहता है ना पक्षियों से। भाई अंडे या फूट सकते हैं, कोई भी आपदा से वो नष्ट हो सकते हैं, या कोई पक्षी जीव उनको खा सकता है, है ना। अंडों से जो संतानें बनती हैं उनके जीने के अवसर बताइए आप मुझे, कम होते हैं नहीं होते हैं? होते हैं ना, ठीक है। तो वो यही बात कह रहा है कि उनकी भ्रूणीय देखभाल सही नहीं हो सकती भाई। अंड अंडों की जो देखभाल है वो इसके मुकाबले में कैसे सही हो जाएगी बताइए। भाई भ्रूण के विकास की हम बात करें तो अंडे में तो टाइम लगता है, बाहर है, कई खतराएं उसको रहते हैं। लेकिन भाई सजीव प्रजनकों में तो भ्रूण पेट के अंदर होता है, बॉडी के अंदर होता है, तो उसको तो कोई खतरा है ही नहीं, वो जन्म तो सौ परसेंट लेगा। लेकिन यहाँ संभावना नहीं है, हो सकता है चार अंडों में से केवल एक ही बच्चा बने, लेकिन यहाँ तो सौ परसेंट उतने ही बच्चे बनेंगे जो गर्भ के अंदर है। एक मेरे पॉइंट समझ में आ गया। तो कारण मैं बता रहा हूं, दो कारण है। एक तो भ्रूणीय सही देखभाल पहला कारण, और एक पैतृक संरक्षण के कारण। जो अंडजनक होते हैं वो कमजोर प्राणी होते हैं, आप सभी को पता है ना, कमजोर होते हैं। अब ऐसे मत समझना कि हर प्राणी कमजोर होता है, मतलब कुछ अंडे देने वाले आ, खतरनाक भी होते हैं, जैसे शतुरमुर्ग वगैरह, ऑस्ट्रिच वगैरह और वो होते हैं ना ऐसे। तो मैं तो एवरेज बात करके चल रहे हैं। तो भ्रूणीय सही देखभाल और पैतृक संरक्षण। अब पैतृक संरक्षण जानते हैं आप, पैतृक बोलते हैं माता पिता के द्वारा बच्चे की सुरक्षा करना, माता पिता के द्वारा बच्चे की सुरक्षा करना। जैसे आपने देखा होगा कोई भी जंतु होता है जो अपने बच्चों के प्रति, जब आप उसके बच्चे को टच करने जाते हैं तो बहुत आक्रामक हो जाता है, समझ रहे हैं, वही हम उसी को पैतृक संरक्षण बोल के चलते हैं ना। तो दो कारण आप याद रखो कि जो सजीव प्रजनक जंतु होते हैं वो अपने शिशुओं की भ्रूणीय सही देखभाल और पैतृक संरक्षण करते हैं। इस वजह से इनके जीने के जो अवसर होते हैं या उत्तरजीविता, उत्तरजीविता उसी को बोलते हैं, जीने के अवसर को, है ना, जीने की संभावनाएं या जीवित रहने की संभावनाएं, तो उसके अवसर इनकी तुलना में कैसे होते हैं भाई, अधिक होते हैं। तो ये क्वेश्चन आपकी बिल्कुल समझ में आ गया होगा, मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई डाउट होगा, ठीक है। मैं यार आपको कितने अच्छी तरीके से एक एक पॉइंट को क्लियर करते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। तो आपको भी थोड़ी मेहनत करनी चाहिए ना, समझ रहे हैं आप मेरी बात को। मैं बिल्कुल भी कहीं भी अपने नोट्स में कोई बोकस थ्योरी और कहीं भी उन चीज़ों का जिक्र नहीं करता हूं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती, लेकिन आपके लिए जो फोर नीट एग्जाम या कंपटीशन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है ना, मैं उसको जरूर टिक करके और हमेशा बता के चलता हूँ। अभी जो नीट के लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर है ना, वो इस चैप्टर के बाद स्टार्ट होंगे, मैं आपको उसमें फुल डीपली नॉलेज दूंगा, ठीक है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? फिलहाल आप इन क्वेश्चनों को समझ पा रहे हैं? हाँ बिल्कुल। अब हम अंतिम घड़ी में चल रहे हैं अपने चैप्टर फर्स्ट की अंतिम घड़ी में, ठीक है भाई। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, यहाँ मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी। तो सजीव प्रजनक और अंड प्रजनक क्या होते हैं ये आपको समझ में आ गया, और इनकी उत्तरजीविता अधिक क्यों होती है ये भी आपको समझ में आ गया। आपको पता है भ्रूणीय सही देखभाल और पैतृक संरक्षण के कारण ही इनके शिशुओं के जीने के अवसर अंड प्रजनक की तुलना में अधिक हो जाते हैं। मेरी बात समझ में आ गई आपको? ठीक है, चलिए। तो ये मैं आपको बता दूं, अब हमारी जो निषेचन पश्च घटना है, या मैं सीधे शब्दों में ये कहूं कि हमारा जो लैंगिक जनन की घटना है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। आपके नोट्सों में जो नीचे दो तीन लाइन और लिखी हुई है ना, वो अभी आपको नहीं पढ़नी है, मैं चैप्टर नंबर दो में इन सभी को कराऊंगा, ठीक है। तो आप उस पर बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए, केवल जो मैंने ये नोट वाला पॉइंट बताया ना, इसको आप पढ़ के चलना भाई, ठीक है। चलिए तो अब सुनिए मेरी बात। तो ये तो लैंगिक जनन की घटनाएं कंप्लीट हो गई। अब हम बात करके चल रहे हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, और उस क्वेश्चन का नाम है लैंगिक व अलैंगिक जनन में अंतर, difference between sexual and asexual reproduction. हम क्या पढ़ रहे हैं? हम difference between sexual and asexual reproduction पढ़ रहे हैं, अर्थात लैंगिक व जो अलैंगिक जनन है उसमें हम अंतर देख के चल रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप इसको भी बीबीएम लिख सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट ये दोनों ही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। एक बाह्य और आंतरिक निषेचन में अंतर और एक लैंगिक और अलैंगिक जनन में अंतर। ये दोनों अंतर वाले क्वेश्चन आपको डेफिनेट याद करके चलने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए बात करते हैं। तो लैंगिक और अलैंगिक जनन में अंतर की जब हम बात कर रहे हैं तो एक टेबल तो हम बनाना जानते ही भाई, इधर कौन सा लिख दूं मैं, इधर एसेक्सुअल लिख देते हैं, इधर लैंगिक। मेरी एक बात समझो लालाओ, लालाओ मेरी एक बात समझिए आप। कई बार हम क्या करते हैं कि हमें क्वेश्चन तो पूरा याद रहता है, है ना, पूरा याद रहता है। अब मान लीजिए मैं जो पॉइंट इधर लिखा रहा हूं और कुछ पॉइंट मैं इधर लिखाऊंगा इसके तुलनात्मक अंतर करने के लिए, लेकिन यहां हेडिंग पे ध्यान दीजिए, ये हेडिंग अलैंगिक है और उधर लैंगिक है। तो आप कई बार पता है क्या करते हैं, आप रट्टा लगाते हैं, रट्टाफिकेशन करते हैं ना, रट्टा लगाते हैं कुछ बच्चे ना, रट्टा रट्टा जानते हैं आप? हाँ चलिए, तो रट्टा कैसे लगाते हैं भाई, वो बिल्कुल ऐसे डिटो छाप देते हैं जो लिखा हुआ है, उनको पता रहता है यार इस साइड ना ये पॉइंट था और ये पहला पॉइंट ऐसा था, ये पहला पॉइंट ऐसा था, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि ऊपर कौन सी हेडिंग है। बहुत सारे बच्चों के ये गलत हुए, मैं डेफिनेट आपसे कह सकता हूं, ठीक है। अब गलत कैसे देखिए, ये जो अलैंगिक जनन है तो अलैंगिक जनन के टॉपिक या पॉइंट जो है वो इधर आएंगे, लैंगिक जनन है उसके मैं यहां लिखूंगा। लेकिन कई बार आप क्या करते हैं, आपने रट तो लिया, रट्टा लगा लिया, लेकिन कई बार आप गलती कहां कर जाते हैं कि ये जो पॉइंट आप यहां पर लिख के चल रहे हैं और हेडिंग लगा देते हैं लैंगिक, जबकि पॉइंट यहां किसके हैं, एसेक्सुअल को हैं, अलैंगिक के। ठीक है, तो आप इस चीज पर विशेष फोकस करके चलना। बहुत बच्चों की यहां पर सबसे ज्यादा गलतियां होती हैं और बोर्ड एग्जाम में भी। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप मेरी बात को समझना, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको यहाँ फोकस कराने के लिए बोल रहा हूँ। ठीक है, आप जब भी इसको याद करें तो ऐसे जरूर करना, क्या हम उसके बारे में लिख रहे हैं जो ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है, तो इस चलिए आगे करें भाई, है ना। चलिए, तो पहला पॉइंट, अलैंगिक जनन में आप सभी को पता है कि भाई इसमें एक जनक भाग लेता है। कितने जनक भाग लेते हैं? एक जनक भाग लेता है। अब भाई कोई बच्चा ये मत कह देना सर आप फुल थ्योरी नहीं लिखाते। भाई मुझे फुल थ्योरी लिखाता हूँ मैं, लेकिन यहाँ शॉर्ट में बता के चलता हूँ क्योंकि आपके पास नोट्स ऑलरेडी हैं, उनको बोल के मैं चलता ही हूँ, आपको केवल यहाँ समझाने के लिए मैं लिखता हूँ केवल, ठीक है, ताकि आपको हर लाइन का मतलब समझ में आ जाए। ठीक है भाई, हाँ। तो अलैंगिक में मैंने क्या पॉइंट लिखा कि इसमें एक जनक भाग लेता है। अब सिंपल सी बात है, इसमें दो जनक भाग लेते हैं, क्या दिक्कत है बताइए आपको इस पॉइंट में, दो जनक भाग लेते हैं, क्लियर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, जो अलैंगिक जनन होता है इसमें केवल समसूत्री विभाजन होता है। कौन सा विभाजन होता है भाई? समसूत्री विभाजन होता है। आपको पता ही है समसूत्री विभाजन मैंने पहले भी आपको बताया था। जबकि लैंगिक जनन में जब युग्मक बनते हैं, युग्मक जब बनते हैं तो उस समय कौन सा विभाजन होता है भाई? अर्धसूत्री विभाजन होता है। कौन सा होता है? अर्धसूत्री विभाजन। तो ये डिफरेंट ही तो है कि अलैंगिक जनन में तो समसूत्री विभाजन होता है, जबकि लैंगिक जनन में जब युग्मक बनते हैं तब अर्धसूत्री विभाजन होता है। क्लियर। चलिए तीसरा पॉइंट, जो अलैंगिक जनन है इनके जो नए जीव बनते हैं, नए जीव का मतलब संतान, नए जीव जनक के समान होते हैं, नए जीव जनक के समान होते हैं, जबकि लैंगिक जनन में जो नए जीव होते हैं वो जनक से कैसे होते हैं भाई? भिन्न होते हैं। जनक से कैसे होते हैं? भिन्न होते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, मुझे पता है आपको ना। इनकी जो जन्म दर है, वो अधिक होती है, है ना, और इनकी जो जन्म दर होती है वो कम होती है। बताइए लैंगिक जनन में जो संतानें बनती हैं वो in comparison to asexual reproduction तो बहुत कम बनती है ना भाई। अलैंगिक जनन में तो बहुत सारी संतानें बन जाती हैं एक साथ, आ, मतलब आपने बहुखंडन वगैरह और ये सारी पढ़ी थी, कितनी सारी संतानें बन जाती हैं, लेकिन यहाँ बहुत कम बनती है भाई। नहीं, कुछ में ज़्यादा भी बनती है जिनमें बाह्य निषेचन होता है, लेकिन अधिकांश एवरेज कम ही बनती है। तो ये चार अंतरों में मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी। एक बार फोकस डालिए, सिंपल सी थ्योरी है इसकी, थ्योरी क्या अंतर है, है ना, समझ में आ गई मेरी आपको बात। अलैंगिक और लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन में जिसमें एक जनक भाग लेता है, लैंगिक में दो जनक भाग लेते हैं। इसमें समसूत्री विभाजन होता है, इसमें अर्धसूत्री होता है। इसमें जो नया जीव बनता है वो बिल्कुल जनक के समान होता है, तभी तो आप इनको क्लोन कहते हैं। और इसमें जो नया जीव होता है वो अपने जनक से भिन्न होता है। और इसमें जो जन्म दर है वो अधिक होती है और इसमें जन्म दर जो वो कम होती है। तो ये था हमारा difference between sexual and asexual reproduction, अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर। तो कोई दिक्कत इसमें, बीवीएम लगा लिया, मोस्ट लगा लेना, ठीक है, बिल्कुल मोस्ट लगा लेना, डेफिनेट, ठीक है। आपको मेरी ये बात है ना उस समय याद आएंगी जब आप एग्जाम हॉल में आ, पेपर दे रहे होंगे, तब आप मुझे याद करेंगे, सर काश हम आपकी बात को मान लेते तो आज हमें अपने कमरों की जो क्या बोलते हैं इसको, छत पे जो पट्टियां होती हैं वो गिननी नहीं पड़ती, ठीक है। चलिए, नहीं मुझे पता है आप बहुत अच्छे बच्चे हैं, आपके जो बैच में वास्तव में ही बहुत अच्छे सिंसियर बच्चे हैं, ठीक है। आपसे पहले वाले बैच में भी बहुत अच्छे बच्चे थे, ठीक है, हाँ बिल्कुल, बहुत मतलब नाइस स्टूडेंट जिनको मैं कह सकता हूँ ना। चलिए, बहुत अच्छे बच्चे हैं, आप पढ़ने वाले ज़्यादा हैं, सिंसियर बच्चे हैं, ठीक है। दोनों ही बैच आपसे पहले वाले आपसे सीनियर है ना, वो भी बहुत अच्छे हैं ना, वो आपसे थोड़े अच्छे हैं, बिल्कुल श्योर है ना। आप भी हैं लेकिन वो ज़्यादा अच्छे हैं भाई, बिल्कुल रियल कह रहा हूँ, ठीक है। हाँ चलिए, नहीं आप बुरा मत मानना, आप भी फेवरेट हैं, अच्छे हैं मतलब सभी, है ना। चलिए कोई बात नहीं। तो अरे ये तो रह गया, चलिए तो ये बात समझ में आ गई मेरी आपको। ये हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट वैसे तो कंप्लीट है। अब इसमें मैं आपको एक टॉपिक बता देना चाहता हूं और उस टॉपिक का नाम है भाई अनिषेक जनन। क्या नाम है? अनिषेक जनन। और इस अनिषेक जनन को आप बोल के चलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। क्या बोलते हैं भाई?
पार्थेनोजेनेसिस, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? अनिषेक जनन। क्या बोलते हैं? अनिषेक जनन। तो कितनी सिंपल थ्योरी है, डेफिनेशन देखिए, बिना निषेचन के ही के ही भ्रूण का बनना, बिना निषेचन के ही भ्रूण का बनना क्या कहलाता है? पार्थेनोजेनेसिस कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? पार्थेनोजेनेसिस यानी कि अनिषेक जनन कहलाता है। परिभाषा सुनिए, देखिए हम लैंगिक जनन में चल रहे हैं और लैंगिक जनन में तो युग्मक निर्माण, युग्मक संलयन का होना आवश्यक होता है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि जिन जीवों में लैंगिक जनन होता है उनके कुछ प्राणियों में कुछ ऐसी एक अलग से निषेचन की घटना होती है या क्रिया होती है जिसे हम अनिषेक जनन या पार्थेनोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब परिभाषा सुनिए, मैं आपको पूरा क्लियर करूंगा इसको, बिल्कुल डेफिनेट आप श्योर रहिए, पूरी घटना मैं आपको इसको बताऊंगा, फुल डीपली लेके चलूंगा। ठीक है, देखिए क्या है भाई कि बिना निषेचन के ही यदि जीव बन जाए, भ्रूण बन जाए, तो हम उस घटना को अनिषेक जनन कहते हैं। आप सोच रहे सर क्या इज it possible, क्या ये संभव है? मैं बोलता हूं डेफिनेट पॉसिबल, बिल्कुल संभव है। ठीक है, कैसे कि कोई फीमेल विदाउट मेल के, कोई फीमेल विदाउट मेल के भी संतान उत्पन्न कर सकती है। और ये मैं कोई कायिक जनन और ये सेक्सुअल REPRODUCTION की बात नहीं कर रहा हूं, होता उसी के जैसा है लेकिन ये अलग घटना है। ठीक है, ध्यान सुनिए मेरी बात। बिना निषेचन के ही भ्रूण का बनना क्या कहलाता है? अनिषेक जनन कहलाता है। मैंने नोट्सों में केवल आपको ये डेफिनेशन लिखा रखी है जो आपके काम की है केवल, उसके एग्जाम्पल मैंने आपको बता रखे हैं। हनी बी जिसको मधुमक्खी वगैरह बोलते हैं, और अपनी अमेरिका छिपकली जो होती है जिसको लेसर्टा के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो उनमें ये घटना देखने को मिलती है। अब मैं आपको उसको समझा देता हूँ फुल डीपली। देखिए, अनिषेक जनन दो प्रकार का होता है, एक प्राकृतिक और एक कृत्रिम। ठीक है भाई, अब प्राकृतिक अनिषेक जनन भी दो प्रकार का, एक पूर्ण और एक अपूर्ण। ठीक है, पूर्ण और अपूर्ण। देखिए, तो प्राकृतिक अनिषेक जनन का तो सिंपल सा मतलब हो गया कि ऐसी घटना जो नेचर में अपने आप हो रही होगी, और कृत्रिम का मतलब हो गया जिसे हम खुद करवा रहे होंगे। तो इनमें तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। नहीं, आपको केवल समझना है, बोर्ड एग्जाम से इनका कोई लेना देना नहीं है। फॉर बेसिक नॉलेज और नीट एग्जाम के लिए आपको उसको समझना है, ठीक है। क्योंकि जब भी आप नीट वगैरह पढ़ेंगे तो आपको ये टॉपिक तो डीपली पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। हाँ, मतलब कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं आपको, जब आप टीचर वहाँ पढ़ाएंगे तो भी आप इसको बता के चलेंगे, तो मैं भी आपको यहाँ बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए, अनिषेक जनन दो प्रकार का, एक प्राकृतिक अनिषेक जनन और एक कृत्रिम अनिषेक जनन। अच्छा, अनिषेक जनन से आप एक शब्द याद करना यार, अनिषेक जनन ऐसी कोई घटना होगी जिसमें कोई निषेचन नहीं हो रहा है और फिर भी संतानें बन रही हैं, है ना। लगता तो ऐसे है कि ये पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन ये वास्तव में पॉसिबल है, ठीक है। तो हम उसी को देख रहे हैं। ये दो प्रकार का, एक प्राकृतिक और एक कृत्रिम। प्राकृतिक और कृत्रिम की बात करें तो इनकी डेफिनेशन समझना कोई कठिनाई वाली बात नहीं है, क्योंकि हमें पता है ये घटना तो प्रकृति में हो रही होगी और इसमें हम खुद करवा रहे होंगे निषेक जनन, ठीक है। अब प्राकृतिक दो प्रकार का, एक पूर्ण और एक अपूर्ण। तो ध्यान सुनिए, पूर्ण का क्या मतलब होता है अब मैं बता दूं। ऐसे जीव जिनमें केवल अनिषेक जनन की ही घटना हो, केवल अनिषेक जनन की घटना, तो, तो आप उसको पूर्ण अनिषेक जनन कह सकते हैं। और ऐसे जीव जिनमें हो, होता है और लैंगिक जनन भी होता है, ध्यान सुनिए मेरी बात, ऐसे जीव जिनमें लैंगिक जनन भी होगा और अनिषेक जनन भी होगा, दो जनन हो रहे हैं ना, तो वो कंप्लीटली डिपेंड तो नहीं है ना अनिषेक जनन पर, तो आप इसको अपूर्ण अनिषेक जनन नहीं बोल सकते। तो पूर्ण और अपूर्ण का मतलब समझ में आ गया। तो पूर्ण की मैं यहां बात करता हूं, तो पूर्ण अनिषेक जनन जो होता है ना, वो एक छिपकली में पाया जाता है जिसको आप लेसर्टा या रॉक लेजार्ड के नाम से जानते हैं, या आप उसको अमेरिकी छिपकली के नाम से भी जानते हैं। ध्यान सुनना मेरी बात, लेसर्टा नाम की एक ऐसी छिपकली है अमेरिका में जो चट्टान चट्टानों में पाई जाती है, पहाड़ी क्षेत्रों में, उसमें केवल ही केवल अनिषेक जनन होता है। अनिषेक जनन जैसे देखिए, ये कोई फीमेल है, लेसर्टा फीमेल है, ठीक है। तो इसमें पता है क्या होता है, अपने आप ही खुद ही विदाउट मेल के ये कभी भी अपने जीवन में मेल ही नहीं देखती। मेल का मतलब वो मेल वाला नहीं, तू मेरे समान, वो मेल नहीं, मेल माने नर, ठीक है। तो ये फीमेल है, ये फीमेल है लेसर्टा, तो ये विदाउट मेल के क्या करती है, एक बच्चे को जन्म देती है।
विदाउट निषेचन के। अब ये जो बच्चा होता है ना, ये भी हमेशा कौन होती है, फीमेल होती है। ध्यान सुनना, लेसर्टा नाम की छिपकली में केवल एक ही प्रकार का जनन होता है जिसे हम अनिषेक जनन कहते हैं। और इस ये जो प्रजाति है ना, इस प्रजाति में नर नहीं होते, केवल फीमेल ही फीमेल होती हैं, ठीक है। तो ये विदाउट मेल के रहती हैं, तो इनमें क्या होता है, ये अपनी संतानें कैसे बना देती हैं, प्रकृति में खुद बना देती हैं अपने आप, अपने आप ही इनके अंदर अंड बन जाते हैं और वो खुद निषेचित हो जाते हैं और नए बच्चे देते हैं। बिल्कुल ये सब रियल है ना। तो ये तो ही पूर्ण, पूर्ण का मतलब है इसमें केवल अनिषेक जनन ही हो रहा है। अब मैं बात करता हूं अपूर्ण की। तो अपूर्ण में हम एक बात करेंगे भाई अपनी मधुमक्खी, मधुमक्खी की। अब मधुमक्खी में मैं आपको बता दूं, यदि आपको नहीं पता हो तो मधुमक्खी के छत्ते में तीन प्राणी होते हैं। एक तो होता है ड्रोन नर, एक होता है श्रमिक और एक होता है रानी, रानी मक्खी। ये तीन प्राणी होते हैं भाई उसके घर में, मधुमक्खी के घर के ये तीन प्राणी हैं, ठीक है। तो नर होता है, एक श्रमिक मक्खी होती है, एक रानी मक्खी होती है, ठीक है। अब इस मधुमक्खी में पता है क्या होता है, देखिए मधुमक्खी में अनिषेचित अंडों से, देखिए मधुमक्खी ने अंडे दिए, अंडे इनमें पता है क्या होता है, जो नर होता है ना नर, वो रानी मक्खी को केवल एक बार मैथुन क्रिया करता है। ड्रोन जिनको बोलते हैं, वो रानी मक्खी से केवल एक बार निषेचन करता है, उससे मैथुन क्रिया करता है। उसके बाद नर को या तो छत्ते से भगा दिया जाता है या उसको मार दिया जाता है। उसके बाद आजीवन रानी मक्खी अंडे देते रहती है। कहने का मतलब है रानी मक्खी अपने जीवन में केवल एक बार ही मैथुन क्रिया करती है बस, उसके बाद वो अपने आप अंडे देती रहती है। ये इसमें फिनोमेना एक घटना होती है ना मधुमक्खी। अब ध्यान से सुनिए मेरी बात, मधुमक्खी में होते हैं 32 गुणसूत्र एक कोशिका में, ठीक है भाई, 32 गुणसूत्र, या आप इसको नहीं माने कोई दिक्कत नहीं, चलो सम, समझ के चलिए। मधुमक्खी अपने छत्ते में दो प्रकार के अंडे देती है, एक तो देती है अनिषेचित अंडा और एक देती है निषेचित अंडा। एक, एक तो अंडे होते हैं अनिषेचित और कुछ अंडे होते हैं निषेचित। मान लीजिए इसने 100 अंडे दिए तो हो सकता है 40 तो अनिषेचित अंडे होंगे और 60 निषेचित अंडे होंगे। अब अनिषेचित और निषेचित तो आप जानते ही हैं। अनिषेचित का मतलब है जिससे नरयुग्मक नहीं मिला है और निषेचित का मतलब है जिससे नरयुग्मक मिल चुका है। समझ में आ गई बात? तो अनिषेचित और निषेचित का मतलब आपको क्लियर समझ में आ गया।
तो मधुमक्खी ने दो प्रकार के अंडे दिए, एक तो दिया अनिषेचित और एक दिया निषेचित, ठीक है। तो जो अनिषेचित अंडे होते हैं उनसे केवल बनते हैं नर। क्या बनते हैं? नर। जबकि निषेचित जो अंडे होते हैं उनसे या तो रानी बनेगी या श्रमिक मक्खी बनेगी। ये दोनों ही फीमेल हैं, दोनों ही फीमेल हैं, और ये है केवल नर। ध्यान सुनना मेरी इस बात को, मधुमक्खी एक बार जब नर से लैंगिक संपर्क कर स्थापित करती है तो उसको वो मार के भगा देती है, उसके बाद वो आजीवन अंडे देती रहती है जब तक उसका लाइफ साइकिल होता है। तो ये दो प्रकार के अंडे देती है, एक तो अनिषेचित अंडे और एक निषेचित अंडे। तो अनिषेचित अंडे अपने आप ही किसमें चेंज हो जाते हैं? नर में। मतलब कौन सी संतान बना देते हैं? नर में। अब देखिए संतान तो बन रही है, लेकिन कैसे अंडों से बन रही है? अनिषेचित से। और मैंने क्या कहा था कि बिना निषेचन के ही यदि भ्रूण बन जाए तो आप उसको पार्थेनोजेनेसिस कहते हैं। तो अनिषेचित का मतलब बिना निषेचन के अंडे तो हैं, ठीक है। तो और कौन से बनेंगे? केवल और केवल नर। तो नर जो होते हैं ना, मधुमक्खी में जो नर होते हैं वो हमेशा अगुणित होते हैं। कैसे होते हैं? अगुणित। उनमें गुणसूत्रों की संख्या आदि, जैसे सोलह, सोलह, समझ में आ गई मेरी बात? ऐसे, ठीक है भाई। और निषेचित अंडों से क्या बनेगी? या तो रानी बनेगी या श्रमिक, दोनों ही बनेंगे। अब सुनिए, ये निषेचित है तो आप इसको लैंगिक जनन नहीं कह सकते क्या? बताइए, ये लैंगिक जनन की घटना ही तो है भाई, जिसमें निषेचन से बने वो तो लैंगिक है, और इसमें बिना निषेचन के बन रहा है तो ये पार्थेनोजेनेसिस है या अनिषेक जनन की घटना है। तो मधुमक्खी जो जाति है उसमें दोनों प्रकार की घटनाएं होती हैं, लैंगिक भी और अनिषेक जनन भी। तो बताइए क्या ये अनिषेक जनन पे ही डिपेंड है क्या? नहीं, इसमें लैंगिक भी होता है। तो ये अपूर्ण के अंतर्गत आएगा कि नहीं आएगा भाई? इसमें इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस है ना, कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस तो केवल लेसर्टा में है जो हमेशा ही पार्थेनोजेनेसिस से जनन क्रिया करती है। तो आप ये कंप्लीट में रखेंगे इसको और इसको इनकम्प्लीट में रखेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, क्लियर है ये टॉपिक पार्थेनोजेनेसिस का कि बिना निषेचन के यदि भ्रूण बन जाए तो हम उसे पार्थेनोजेनेसिस कहते हैं, जो दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक का मतलब प्राकृतिक में भी फिर दो, एक पूर्ण एक अपूर्ण। पूर्ण में हमारी अमेरिकी छिपकली आ जाती है, जिसमें केवल और केवल क्या होता है भैया, उसमें केवल अनिषेक जनन भी, अनिषेक जनन नहीं होता है। और केवल कौन से प्राणी बनते हैं ये भी आपको याद रखना है। कहाँ गया, मैंने मिटा दिया क्या? हाँ, लेसर्टा में केवल कौन से प्राणी बनते हैं, ये रहा, मिल गया मिल गया।
केवल फीमेल बन रही है ना, केवल फीमेल, ये भी आपको याद रखना, अभी आपको बताऊंगा। जबकि मधुमक्खी में, मधुमक्खी में अनिषेक जनन से केवल क्या बन रहे हैं, नर। नहीं, इसकी बात नहीं करेंगे, ये तो लैंगिक जनन का है। अनिषेक जनन से केवल क्या बन रहे हैं, नर, तो ये इनकम्प्लीट में आएगा। इतनी बात का समझ में आ गई आपको, ठीक है। अब जो कृत्रिम है, कृत्रिम में हम क्या करते हैं भाई, अरे कृत्रिम में सिंपल है कि जो कुछ निम्न कशेरुकी प्राणी होते हैं ना, लो वर्टिब्रेट है ना, उनमें हम क्या करते हैं भाई कि कोई उनके जो अंड होता है ना, उसमें ईथर, एल्कोहल वगैरह जो होते हैं हमारे केमिकल, उसको इंजेक्ट, इंजेक्शन के माध्यम से या कोई सिरिंज के माध्यम से उसके अंडे के अंदर प्रवेश करा देते हैं। जैसे इसमें ईथर है, क्लोरोफॉर्म है, ये जो केमिकल होते हैं ना, यदि आप कोई केमिकल एक अनफर्टिलाइज एग में बिना निषेचन किया हुआ अंड है, मादा शरीर से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं ना। यदि आप इसमें किसी भी निडल की सहायता से कोई केमिकल इसमें डाल देंगे, जैसे आपने क्लोरोफार्म डाल दिया, तो ये अपने आप ही फर्टिलाइज हो जाता है और इससे आप कोई नई संतान बना सकते हैं। तो ये खुद नेचर में नहीं हो रहा है, इसको हम खुद कर रहे हैं, तो ये कृत्रिम अनिषेक जनन के अंतर्गत आएगा। समझ में आ गई मेरी बात, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि हम अनिषेक जनन में कुछ और पॉइंट देखते हैं और वो पॉइंट केवल आपको समझने हैं बस, ठीक है। देखो क्या पॉइंट है भाई, एक इसको हम अर्हेनोटॉकी, थैलोटॉकी और एक शब्द होता है एम्फीटॉकी, ठीक है भाई। इनको ये क्या है सुनिए, अर्हेनोटॉकी तो उसको बोलते हैं जब कोई जीव केवल मेल संतति बनाए अनिषेक जनन के माध्यम से, मेल संतति, जिसका एग्जाम्पल हनी भी है, आपने पढ़ा था। थैलोटॉकी इसको बोलते हैं जिसमें कोई केवल और केवल फीमेल ही बने, उसका एग्जाम्पल जैसे हमने लेसर्टा के बारे में बात की थी। और एम्फीटॉकी, एम्फीटॉकी हम किसको बोलते हैं? आ, एम्फीटॉकी में मैं आपको बता दूं एफिड्स आते हैं जो आर्थ्रोपोडा संघ के सदस्य है, एफिड्स। अब उस एफिड्स में क्या होता है, एफिड्स में, सॉरी यहां पे मैंने लिख दिया एग्जाम्पल्स था, तो एम्फीटॉकी किसको बोलते हैं जिसमें फीमेल और मेल दोनों ही बने, उसका एग्जाम्पल है एफिड्स। क्या है? एफिड्स। और इस फीमेल जिसमें बनती है उसका एग्जाम्पल क्या होता है भाई? लेसर्टा होता है। और मेल जिसमें बनते हैं उसका आ, क्या होता है? हनी बी होता है। ठीक है, तो इतनी बात समझ में आ गई आपको। ये है कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस, जिसको हम अनिषेक जनन के नाम से जानते हैं। ठीक है भाई, तो अनिषेक जनन को मैं एक बार आपको फिर बता दूं। देखिए क्या है कि बिना निषेचन के ही भ्रूण का या संतति का बन जाना ही अनिषेक जनन कहलाता है। ये दो प्रकार का होता है, एक प्राकृतिक और एक कृत्रिम अनिषेक जनन। प्राकृतिक तो वो है जो प्रकृति में खुद होता है, कृत्रिम वो है जो मनुष्य के द्वारा करवाया जाता है। तो प्राकृतिक जो है वो दो प्रकार से, या तो पूर्ण और अपूर्ण। पूर्ण जिसको बोलते हैं जिसमें केवल और केवल पार्थेनोजेनेसिस ही हो, अपूर्ण जिसको बोलते हैं जिसमें पार्थेनोजेनेसिस के अलावा कोई और भी मेथड हो, जैसे लैंगिक जनन हो सकता है। ठीक है भाई, तो पूर्ण के दो एग्जाम्पल, सॉरी पूर्ण में एक लेसर्टा की बात की थी जो केवल किन को जन्म देती है, केवल फीमेल्स को, है ना, वो अपने जीवन काल में कभी भी मेल नहीं देख पाती हैं। ठीक है, और अपूर्ण में जैसे हमने मधुमक्खी की बात की थी, उसमें आप याद रखना अनफर्टिलाइज जो एग होते हैं, अनिषेचित अंडे, उनसे तो बनते हैं मेल, और जो निषेचित अंडे होते हैं उनसे रानी बन सकती है और श्रमिक बन सकते हैं। ठीक है, श्रमिक जो होते हैं ना वो बंधे रहते हैं, याद रखना इस चीज को भी, जो श्रमिक होते हैं वो बंधे रहते हैं, अर्थात वो कभी जनन क्रिया नहीं करते हैं, है ना। उसके बाद हमने बात की अपने दो तीन प्रकार की, जैसे अरहेनोटॉकी है, थैलोटॉकी है, एम्फीटॉकी है। ठीक है, तो इतनी सारी बातें हमको यहाँ पे करनी है। ठीक है, ओके।